रववा सभे के प्रणामबा, देश्वा खातीर, बिहार खातीर, गाउं के जीनगी के आसान बनावे खातीर, और व्यवस्ता मजबूत करे खातीर, मच्री उत्पादन, डेईरी, पशुपालन और क्रिशिक शेत्रे में पढ़ाई और रिसर्चे जुडले सेंक्णन करवड रुपया के योजना के सिलान्यास और लोकारपन बहिल हुआ। एकरा खातीर, सवसे बिहार के भाई बहन लोगन के अंगाब बथाई देतने, बिहार के गवणर फागु चौवान जी, मुख्यमंत्री श्रिमान नितिश्कुमार जी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे साथी श्रिमान गिर्राज जी, कैलास चौधरी जी, प्रताप चंद्र सारंगी जी, संजीव बालियान जी, बिहार के उपमुक्य मंत्री भाई सुसील जी, बिहार विदान सभागे अद्यक्षे सिमान विजय चौधरी जी, राज मंत्री मंदल के अन्य सदस्य गंड, साउसद गंड, विजय गंड और मेरे प्रिय साथियों। आज जितनी भी ये योजनाय शुरू हुई है, उनके पीछे की सोच ही यही है, कि हमारे गाउं 21 सदी के भारत, आत्म दिर भर भारत की ताकत बनें, उर्जा बनें। कोशिच यह हैं कि अब इस सदी में, ब्लू रिवॉलुक्षन याने मचली पालन से जुड़े काम, वाइट रिवॉलुशन याने डेरी से जुड़े काम, स्वीट रिवॉलुशन याने शहद उत्पादन से जुड़े काम, हमारे गाउं को और सम्रुद्द और ससक्त करें। प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना इसी लक्ष को ध्यान में रखकर बनाई गई है। आज देश के 21 राज्यों में इस योजना का शुभारंब हो रहा है। अगले 4-5 वर्सों में इस पर 20,000 करोड रुपिये से जादा खर्च किये जाएंगे। इस में से आज 1700 करोड रुपिये का काम शुरू हो रहा है। इसी के तहत ही बिहार के पटना, पुर्णिया, सितामडी, मधेपुरा, किसन गंज और समस्तिपूर में अनेक सुभिदाओं का लोकारपन और सिलान्यास किया गया है। इससे मचली उत्वादकों को नया इंफास्रेक्टर मिलेगा, आधुनिक उपकरण मिलेंगे, नया मार्केट भी मिलेगा। इससे खेती के साथ ही अन्य माध्यमों से भी कमाई का आउसर बढ़ेगा। आजहाती के बाद इस पर जितना निवेश हुआ, उनसे भी कई गुना जादा निवेश प्रधान मंत्री मत्स संपधा योजना पर किया जा रहा है। और जब अभी गीरराज जी बता रहे थे, तो शायद ये आंकडों सुनकर के भी कईयों को अच्रज लगेगा। कि ऐसे चला था, लेकिन जब आप हकिकत जानेंगे तो आपको लगेगा कि ये सरकार कितने कितने क्षेत्रों में, कितने कितने लोगों की भलाई के लिए, कैसे कैसे लंबी योजना के कामों को आगे बढ़ा रही है। देश में मचली से जुड़े व्यापार कारेबार को देखने के लिए, अब अलग से मंत्रा लै भी बनाया गया है। इससे भी हमारे मच्वारिय साथियों को मचली के पालन और व्यापार से जुड़े साथियों को सुविदा हो रही है। लक्षी ये भी हैं कि आने वाले तीन-चार साल में मचली निदिया को दो गुना किया जाएं। इससे सिर्फ फिशरिस सेक्टर में ही रोजगार के लाखों नए अवसर पैदा होंगे। अभी जीन साथियों से मैं बात कर रहा था। उनसे समवात के बात तो मेरा विश्वास और जादा बढ़ गया है। जब मैंने राजू का विश्वास देखा और मैंने भाई प्रजेश जी से बाते की, भाई जोती मंडल से बाते की, और बेटी मोनिका, देखिए कितना विश्वास जलगता है। साथियों मचली पालन बहुत कुछ साब पाने की उपलब्ददा पर निर्भर करता है। इस काम में गंगा जी को स्वच्च और निर्भल बनाने के मिशन से भी मदद मिल रही है। गंगा जी के आसपास बसे इलाकों में, रीवर ट्रांस्पोर्ट को लेकर जो काम चल रहा है। उसका लाब भी फिसरीज सेक्टर को मिलना तय है। इस 15 अगस को जीस मिशन डॉल्फिन की गोशना की गई है, वो भी फिसरीज सेक्टर पर अपना स्वाभाविक प्रभाव, यह एक प्रकार से बाइप्रोडक्ट मदद, एक्स्ट्रा बेनिपीट यह होने ही वाला है। मुझे पता चला है कि हमारे नितिश बाबुजी इस मिशन से ज़रा ज़्यादा ही उत्साइथ है और इसलिए मुझे पका विश्वास है कि जब गंगा डॉल्फिन की संग्या बढ़ेगी, तो इसका लाब गंगा तड के लोगों को तो बहुत मिलने वाला है, सभी को मिलने साथियों, नितिश बी के नेत्रुत्व में बिहार में गाउं गाउं पानी पहुंचाने के लिए बहुत प्रसंसुनिये काम हो रहा है, चार-पांच साल पहले बिहार में सिर्फ दो प्रतिशत घर पीने के साब पानी की सप्लाई से जुड़े थे, आज ये आंकडा बढ़ कर सत्तर प्रतिशत से अधीक हो गया है, इस दोरान करीब करीब डेड़ करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ा गया है, नितिश जी के इस अभ्यान को अब जल जीवन मिशन से नई ताकत मिली है, मुझे जानकारी दी गई है कि कोरोना के इस समय में भी बिहार में करीब साथ लाख घरों को नल से जल मिलना सुनिशित किया गया है, ये वाकई बहुत बड़ी उपलब्दी है, ये इस बात का भी उदारण है, कि इस संकट काल में जब देश में लगभग सब कुछ थम गया था, तब भी हमारे गावों में किस तरह एक आत्म विश्वात के साथ काम चलता रहा, ये हमारे गावों की ही ताकत है, कि कोरोना के बावजूत, अनाज हो, फल हो, सबजिया हो, दूद हो, जो भी आवश्रक चीज़े थी, मंडियों तक, डेरियों तक, बिना किसी कभी तकलीप के बिना, वो आता ही रहा, लोगों तक पहुंचता ही रहा, साथियों, इस दवरान अन्न उत्पादन हो, फल उत्पादन हो, दूद का उत्पादन हो, हर प्रकार से बंपर प्रदावर हुई है, यही नहीं, सरकारों ने, डेरी उद्योग ने भी, इस मुश्किल परिस्तिती के बावजूद, रिकॉर्ड खरीद भी की है, पी-म किसान सम्मान निदी से भी, देश के दस करोड से ज़्यादा किसानों के बैंक खातों में, सीधा पैसा पहुँचाया गया है, इस में करीब करीब 75 लाँ किसान हमारे बिहार के भी हैं, साथियों, जब से ये योजना शुरू ही है, तब से अब तक करीब 6,000 करोड रुपिये बिहार के किसानों के बैंक खातों में जमा हो चुके हैं, ऐसे ही अनेक प्रयासों के कारण गाउं उपर इस वैश्विक महामारी का प्रभाव हम कम से कम रखने में सफल हुए हैं, ये काम इसलिए भी प्रसंस नहीं हैं, क्योंकि बिहार कोरोना के साथ साथ बाड की विविशका का भी भादूरी से सामना कर रहा है, साथियों, करोना के साथ साथ भारी बरसात और बाड के कारण बिहार समेथ आसपाक्षित्रों में जो स्थिती बनी हैं, उससे हम सभी भली भाती परिचित हैं, राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का प्रयास हैं, कि राहत के कामों को तेज गती से पूरा किया जाए, इस बात पर बहुत जोर दिया जा रहा है कि मुप्त राशन की योजना और प्रदान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान इसका लाप बिहार के हर जरुरत मन साथि तक पहुँचे, बाहर से गाउं जो लोटे हुए हमारे स्रमिक परिवार हैं, उन तक पहुँचे, इसलिए ही मुप्त राशन की योजना को जून के बाद, वैसे वो जून महिने में पुरा होना था, लेकिन जून के बाद दिपावली और छट पुजा तक उसको बढ़ा दिया गया है। उनको पोच्छान भी मिल रहा है।